नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं एक ऐसे सेक्टर, एक ऐसी थीम के बारे में जिसको लेकर मैंने आप सभी के साथ पहले भी एक दो वीडियोस बनाई हुई हैं, बट ज्यादा फोकस नहीं रखा है। एक स्टॉक पिक करा है और एक किया था लगभग यहां से डेढ़ साल पहले। जो डेढ़ साल पहले पिक किया था ना, उसमें दो साल का मिनिमम व्यू रखा था मैंने, और स्टॉक में कहा था कि आपका पैसा डबल करने की दम रखता है ये शेयर। ऑलमोस्ट डबल तो नहीं, लेकिन सत्तर परसेंट से ज्यादा के रिटर्न्स दे रहा है। और एक स्टॉक जो रिसेंटली पिक करा है वो भी अच्छा मुनाफा दे रहा है। अब शुरू करता हूं एक एक करके सारे स्टॉक्स और थीम को डिस्कस करना। थीम है लिकर स्पेस। लिकर स्पेस की बात करूं तो सबसे पहले आपने रिसेंटली अभी फोर्थ अप्रैल को जीएम ब्रेवरीज के नंबर्स आते हुए देखे। बेहद खराब नंबर थे, मतलब दिमाग खराब कर दिया ऐसे नंबर थे। लेकिन रिजल्ट आते ही शेयर छह परसेंट क्रैश हुआ और अगले दिन रिबाउंड कर गया और अभी दोबारा से ऑलमोस्ट रिजल्ट से पहले वाले लेवल्स पे पहुंचता हुआ दिख रहा है। यानी आपकी कंपनी खराब नंबर दे रही है, उसके बावजूद आप गिर तो रहे हो लेकिन टिक नहीं रहे गिरावट में। That means इस स्पेस में बड़े इन्वेस्टर्स को ऐसा लग रहा है कि पोजिशनली ये ऊपर जाएगा, कुछ बड़ा चीज, बड़ा डेवलपमेंट चल रहा है। ये मेरा अपना पर्सनल व्यू है, ठीक है। आगे दूसरे स्टॉक की बात करूं तो यूनाइटेड स्पिरिट मैकडॉल के नाम से भी जिसे आप जानते हो, ये वो शेयर है जो मैंने आप सभी के साथ सात सौ साठ रुपए पे डिस्कस किया था और पर्सनली खुद भी इन्वेस्ट किया था। आपको याद दिला दूं, काफी वीडियोस बनाई थी मैंने जहां मैंने कहा था कि इतनी पोटेंशियल है इसमें कि ये आने वाले समय में पंद्रह सौ सोलह सौ हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आपको व्यू दो साल का रखना है। अब देखिए, जिसने भी खरीदारी करी है बारह सौ रुपये ऑलरेडी शेयर हो चुका है और एक साल पहले का अगर मैं भाव देखूं यहाँ पे तो ऑलमोस्ट साढ़े सात सौ का ही था, तो सिक्सटी परसेंट के रिटर्न्स दे रहा है। तो सिक्सटी परसेंट आए हैं, ज्यादा नहीं आए ना, यहां से भी पैसा बनेगा और अब जो बनेगा वो ज्यादा तेज बनेगा क्योंकि सात सौ वाला बारह सौ हो चुका है। पहले एक परसेंट चलने के लिए उसे सात रुपए बढ़ना होता था, आज अगर वो बारह रुपए बढ़ेगा तो एक परसेंट होगा, यानी कि आज का एक परसेंट उस हिसाब से डेढ़ परसेंट हो गया, तो आपके रिटर्न्स तेजी से बढ़ेंगे। यही तो कंपाउंडिंग है, सब कुछ कंपाउंडिंग है। बस आप और हम जो पैसा हमें दिख रहा है बस वो कंपाउंड नहीं हो रहा। अगर वो कंपाउंड होने लगे ना तो फिर असली पैसा बनता है। यूनाइटेड स्पिरिट में ट्रस्ट में अभी भी कह रहा हूं, ये जो चार्ट पैटर्न है ये ऐसा सजेस्ट कर रहा है कि जो धीरे धीरे तेजी हो रही है ना, ये कभी भी फाड़ के तेजी होगी, यानी कि बहुत ही तेज रफ्तार से अभी तो कंसोलिडेशन वाली तेजी चल रही है यहाँ पे। मेरे को लगता है जिसके पास है बेचना बिल्कुल नहीं है, और फ्रेश एंट्री के लिए आप चाहो तो डिप का वेट कर सकते हो और डिप मिल जाए अराउंड अगर ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ तीस तो आपके लिए बढ़िया हो जाएगा। अदरवाइज ये स्टॉक यहां से भी पैसा बनाएगा। हाँ, फ्रेश बाइंग की सजेशन मैं नहीं दे रहा हूं, फ्रेश बाइंग की जिस स्टॉक पे सजेशन है अब उसका नाम लेता हूं। स्टॉक है ग्लोबस स्पिरिट। ये मैंने आठ सौ रुपए पे डिस्कस किया था आप सभी के साथ अभी से दो डेढ़ महीने पहले। गिर गिर कर साढ़े छह सौ रुपए का भाव दिखाया। कुछ कमेंट्स आए कि अंकुर भाई ग्लोबस स्पिरिट लिया था आपके कहने से, अभी नीचे आ गया है, प्लीज वीडियो बना दीजिए। वीडियो बनाई, हिम्मत दी और कहा कि एवरेज करो।
हम किसी चीज को चुन जरूर सकते हैं कि वो किस भाव पे अच्छी है, लेकिन ये डिसाइड नहीं कर सकते यहाँ से नीचे नहीं जाएगी। चुन ली थी हमने आठ सौ रुपए पे अच्छी है, लेकिन वो साढ़े छह सौ चला गया, उसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता, इन्वेस्टर भी कुछ नहीं कर सकता, कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अगर हमारा कॉन्फिडेंस है, कन्विक्शन है, हमें कंपनी दिख रही है तो वो चल जाएगी। आपसे एवरेज के लिए बोला, जिसने एवरेज करा उसकी एवरेज बाइंग प्राइस आ गया सात सौ रुपए के करीब का, और शेयर आज खड़ा है आठ सौ पे, यानी पंद्रह परसेंट वो प्रॉफिट में बैठा है। दूसरी बात, रिसेंटली कंपनी ने अपडेट दिया कि उनके दो एग्जिस्टिंग प्लांट्स को उन्होंने कैपेसिटी बढ़ाई है। कोई भी कंपनी कैपेसिटी कब बढ़ाती है? जब उसे डिमांड दिखे। तो मेरे को लगता है ये स्टॉक ऐसा है जो रिजल्ट कैसे देगा मुझे नहीं पता, क्योंकि लास्ट क्वार्टर तो दमदार नंबर थे बट शेयर नहीं चला। इस बार कैसे आएंगे पता नहीं, लेकिन मेरे को ऐसा जरूर लगता है कि स्टॉक चलेगा जरूर। तो यहां से आप इस स्टॉक पे नजर बना के चल सकते हैं। समय दीजिए, सत्रह के पीई पे मिल रहा है केवल। आप समय देते हैं एक दो साल का इस स्टॉक को, तो ये आपको ऊपर में काफी अच्छा मुनाफा बना के दे सकता है। मे बी ये स्टॉक भी डबलर क्रिएट करे आपके लिए, आपकी वेल्थ क्रिएट करने का काम करे। यहाँ से तीसरे स्टॉक की तरफ आगे बढ़े तो बहुत सारे हैं लिकर स्पेस में। रेडिको खेतान की तरफ मैं आगे जाऊंगा। यहाँ पे ये स्टॉक कंटिन्यू ऊपर जा रहा है, 91 के पीई पे आके खड़ा हो गया है। ये स्टॉक लाइफ हाई पे ट्रेड कर रहा है। बाकी अभी कोई भी लिकर स्पेस से नहीं आया, लेकिन ये कमाल कर रहा है। इसी तरीके से सूला वाइन यार्ड भी अभी काफी तेज रफ्तार से भागा था। अभी रिसेंटली मैंने इसको एक बार डिस्कस भी किया था, बट खरीदारी के लिहाज से नहीं, एक खबर के लिहाज से। स्टॉक में ऊपर से करेक्शन भी आ गई है, लेकिन टेक्निकली सजेस्ट हो रहा है कि दोबारा ऊपर जाने के लिए तैयार है। छोटा सा स्टॉप लॉस दूंगा फाइव हंड्रेड फोर्टी रुपीज का, एंड टारगेट आपके लिए छोटे बनेंगे सिक्स हंड्रेड तक के, एंड then positionally six forty rupees तक ये स्टॉक जाता हुआ दिख सकता है। तो ये कुछ स्टॉक्स थे और मेरा व्यू था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया लिकर स्पेस को लेकर। होप आपको ये सारी जानकारी समझ में आई होगी, वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.